नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Gyan Tokri पर। आज इस वीडियो में जो हम बात करेंगे वो है civil engineering का एक टॉपिक canal outlet. आपको इस वीडियो में जो दिखने वाला है वो मिलेगा canal outlet क्या होते हैं, क्यों बनाए जाते हैं, कितने प्रकार के होते हैं। इनमें से कुछ एग्जाम्पल मैं आपको Live वीडियो के थ्रू दिखाऊंगा कि canal outlet के थ्रू पानी कैसे कैनाल से बाहर जाता है। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए बहुत जानकारी वाला रहेगा। बस थोड़ा सा धैर्य रख के आप ये पूरा वीडियो देखें और वीडियो पसंद आए तो ज़रूर मुझे बताना। चलो वीडियो की करते हैं शुरुआत। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कैनाल मिट्टी में बनी हुई होती हैं या फिर मिट्टी के ऊपर टिकी हुई होती हैं। तो पानी कैनाल से बाहर निकले लेकिन कैनाल को कोई नुकसान ना हो, मिट्टी जो है आसपास कैनाल के उसका इरोजन ना हो, इसके लिए हमें कुछ स्ट्रक्चर की ज़रूरत पड़ती है जिसे हम canal outlet कहते हैं, जिसके माध्यम से हम पानी को फेयर अमाउंट में बिना नहर को नुकसान पहुंचाए कैनाल से बाहर निकाल सकते हैं ताकि वो irrigation पर्पज या किसी और पर्पज से यूज किया जा सके। तो इसके लिए जो स्ट्रक्चर कहलाए वो हो गया outlets, canal outlets. और वो कितने तरह के होते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। नॉन मॉड्यूलर, semi modular और मॉड्यूलर, इस तरह से कुल तीन प्रकार के outlets होते हैं। दोस्तों, इन्हीं outlets को हम देसी भाषा में मोघा या मोगे भी कहते हैं। अब हम canal outlet की दुनिया में एंटर करें उससे पहले मैं आपको दो टर्म से रूबरू करवा देता हूं। एक है डिस्ट्रीब्यूटरी चैनल और दूसरा है वाटर कोर्स। डिस्ट्रीब्यूटरी नहर है जिसके अंदर हमें outlet लगाना है, मतलब डिस्ट्रीब्यूटरी में पानी चल रहा है उसके अंदर हम outlet लगाएंगे तो outlet में पानी एंटर करके बाहर निकलेगा और जहां बाहर निकलेगा उस जगह जो स्ट्रक्चर बना रहता है वो होता है वाटर कोर्स। तो वाटर कोर्स के थ्रू पानी निकल कर खेतों तक पहुँचता है। तो ये दो जो टर्म्स हैं वाटर कोर्स और डिस्ट्रीब्यूटरी। तो डिस्ट्रीब्यूटरी हो गया outlet से पहले वाला पार्ट और वाटर कोर्स हो गया outlet के बाद वाला पार्ट। अब हम नॉन मॉड्यूलर और semi modular outlet के लिए एग्जांपल ले लेते हैं पाइप outlet का। मैं इस एग्जांपल के थ्रू आपको बताऊंगा कि एक पाइप outlet कैसे नॉन मॉड्यूलर के रूप में भी काम कर सकता है और कैसे वो semi modular outlet के रूप में भी यूज किया जा सकता है। तो पहली बात हम कर लेते हैं नॉन modular outlet के रूप में। जब एक पाइप outlet को कुछ इस तरह से लगाया जाता है कि उसके दोनों सिरे पानी में डूबे रहे, मतलब पाइप outlet का जो सिरा वाटर कोर्स की साइड है वो भी पानी में डूबा रहे, मतलब ये हुआ कि वाटर कोर्स में पानी का लेवल पाइप outlet के लेवल में है या इससे ऊपर है। उसके अलावा हेड डिस्ट्रीब्यूटर की यदि बात करें तो वहाँ तो पाइप outlet डूबा हुआ ही रहता है। तो इस सिचुएशन में होगा क्या कि खाले में या जो वाटर कोर्स है उसमें जो पानी का लेवल है उसके ऊपर भी डिपेंड करेगा डिस्चार्ज। यदि वहाँ पानी कम है तो डिस्चार्ज ज़्यादा निकलेगा और यदि वाटर कोर्स में लेवल ऑफ वाटर ज़्यादा है तो कम डिस्चार्ज पाइप से निकलने वाला है। तो इस सिचुएशन में होता क्या है कि काश्तकार लोग क्या करते हैं, जो ज़्यादा पानी लेने के चक्कर में वाटर कोर्स का लेवल नीचा कर देते हैं। तो इस कंडीशन में फिर नहर से ज़्यादा पानी outlet के थ्रू बाहर निकलने लगता है और टेल जो पोर्शन है वहाँ तक पानी की कमी होने लगती है। तो इसलिए जनरली इस तरह के outlet नहीं लगाए जाते। ये तो हुआ नॉन मॉड्यूलर एग्जाम्पल। और यदि हम पाइप outlet को कुछ इस तरह से लगाएं कि वो फ्री फॉल हो, मतलब कि सर्फ जो वाटर कोर्स साइड का जो सिरा है वो फ्री रहे और ऊपर से पानी वाटर कोर्स के अंदर गिरे ताकि वहाँ पर एक फ्री फॉल जनरेट हो। तो इस सिचुएशन में ही हम पाइप आउटलेट को कह देते हैं semi modular outlet. तो इसमें क्या होता है कि जो पाइप में, जो वाटर कोर्स में वाटर लेवल है उससे पाइप के डिस्चार्ज पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो इसमें सिर्फ एक साइड से फ़र्क पड़ता है कि डिस्ट्रीब्यूटरी चैनल में कितना वाटर हेड पाइप आउटलेट के ऊपर है, तो इस उसी के ऊपर सिर्फ वो डिस्चार्ज डिपेंड करता है। तो काश्तकार यदि खाड़ा ऊपर नीचे भी कर लें, वाटर कोर्स ऊपर नीचे भी कर लें, तो इसमें डिस्चार्ज के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो जनरली इस तरह के आउटलेट्स semi modular के रूप में लगाए जाते हैं। नहर के अंतिम छोर तक सभी आउटलेट्स पर सभी किसानों को फेयर अमाउंट में पानी मिल सके, इसके लिए वाटर डिस्चार्ज हर आउटलेट से प्रॉपर होना बहुत ज़रूरी होता है। इसीलिए आउटलेट्स को बहुत सावधानीपूर्वक, बहुत ध्यानपूर्वक लगाया जाता है ताकि ज़्यादा पानी उनसे ना निकले और नहर की टेल तक सभी आउटलेट्स में सभी काश्तकारों को पानी मिल सके। तो ये तो बात हो गई नॉन मॉड्यूलर और semi modular outlet की। अब हम बात करेंगे modular outlets की। दोस्तों, modular outlet के बारे में कुछ खूबियाँ इसकी आपको पहले बता देता हूँ। ये इस तरह का आउटलेट होता है कि इसको पहली बात तो ये कि काश्तकार या किसान आसानी से इसको टेम्पर नहीं कर सकते, इसके साथ छेड़छाड़ नहीं कर सकते, जिससे कि उन्हें ज़्यादा पानी मिल सके। दूसरी बात कि इस आउटलेट को लगाने के बाद कैनाल में कितना पानी चल रहा है या वाटर कोर्स में कितना पानी का लेवल है, उस चीज़ से डिस्चार्ज का कोई मतलब नहीं होता है। दूसरे शब्दों में यदि हम बात करें तो मतलब यह है कि कैनाल में मिनिमम वाटर रिक्वायरमेंट जो होनी चाहिए canal outlet के लिए, यदि वो मेंटेन है तो उसके बाद कितना भी पानी उसमें चले, आउटलेट से ज़्यादा पानी नहीं निकल सकता। तो इससे होता है क्या कि एक फेयर डिस्ट्रीब्यूशन हो जाता है, सभी काश्तकारों को जो कांस्टेंट रेट है उनके पानी का, उस पर पानी उनको मिलता रहता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि आइडियल चॉइस हो सकती है फार्मर्स के लिए और आइडियल चॉइस हो सकती है डिपार्टमेंट के लिए कि इस तरह के आउटलेट लगाए जाएँ ताकि सभी को फेयर डिस्ट्रीब्यूशन हो सके। अब बात आती है कि ये ऐसे बने कैसे होते हैं। ये स्टील के बने हुए होते हैं या हम कहें आयरन के बने हुए होते हैं, कास्ट आयरन जिसे हम कह सकते हैं। तो इसमें एक बेस प्लेट होती है, नीचे प्लेट लग गई, उसके दोनों साइड में प्लेट होती हैं। उसके अलावा जो ऊपर वाली जो प्लेट होती है वो कर्व्ड शेप में होती है, उसका जो साइज़ है वो वेरी करता है और एक फाइनली जाके अंदर जाके उसका एक फिक्स साइज हो जाता है, वहाँ से पानी बाहर निकलता है। तो आपको कैनाल में लगा हुआ भी मैं दिखाऊंगा, स्क्रीन पे आपको दिख भी रहा होगा कि किस तरह से कर्व शेप में बना हुआ होता है। इसको मैसनरी के अंदर फिट कर दिया जाता है ताकि आसानी से इसके साथ छेड़छाड़ नहीं की जा सके, इसको टेम्पर नहीं किया जा सके। ये बनाने में थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन एक बार लगने के बाद डिपार्टमेंट और किसान दोनों के लिए हितकारी हो सकता है। तो ये अभी जो मॉडल आपको दिख रहा है ये है क्रम्स APM। APM का मतलब है एडजस्टेबल प्रोपोर्शनेट मॉड्यूल, मतलब नहर में पानी कम ज़्यादा हो रहा है लेकिन डिस्चार्ज पे, आउटलेट के डिस्चार्ज पे कोई प्रभाव उसका नहीं पड़ रहा है। वीडियो के अंत में अब हम बात कर लेते हैं खूबियों की कि एक आउटलेट, अच्छे आदर्श आउटलेट की क्या खूबियाँ होनी चाहिए। एक नंबर पे यदि हम बात करें तो उसको बनाना लगाना आसान होना चाहिए। दूसरा कि उसके अंदर कैनाल में भी यदि फ्लक्चुएशंस आ रहे हैं तो उसका डिस्चार्ज के ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए।
या फिर कितना होता है irrigation?
एक और खूबी की बात करें तो outlet ऐसा होना चाहिए कि जिसे आसानी से नहीं छेड़ा जाए, काश्तकार उसे आसानी से नहीं छेड़ सकें। उसके अलावा एक और खूबी की यदि बात करें तो एक फेयर अमाउंट ऑफ सिल्ट, यदि नहर के अंदर पानी के साथ साथ मिट्टी भी आती है तो वो भी उस outlet से अच्छी मात्रा में बाहर निकल जानी चाहिए ताकि कैनाल में कम से कम मात्रा में सिल्ट या मिट्टी जमा हो। तो ये थी कुछ खूबियाँ एक आदर्श outlet की। जानकारी पसंद आई हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। चैनल पसंद आया हो तो सब्सक्राइब जाते जाते आप कर लीजिएगा। नमस्कार दोस्तों।